Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
Dhaakad Khabar के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। भारत में चुनाव हो रहे हैं और पहले चरण का चुनाव 11 अप्रैल को होना है। 25 मार्च को जब पहले चरण के चुनाव का नामांकन का आखिरी दिन था तो उस वक्त प्रेस के सामने आए कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष और उन्होंने, यानी कि rahul gandhi, उन्होंने एक बड़ा धमाका किया। उस बड़े धमाके को कैसे देखा और समझा जा सकता है, इस खबर में वो आपके सामने रखने जा रहा हूं, क्योंकि मैंने पूरा प्रिंट मीडिया देखा, बहुत सारे अखबार पढ़े, बहुत सारे टीवी चैनल देखे और मुझे लगा कि कुछ लोगों ने उस घटना को, उस खबर को, इतने बड़े फैसले को दबाने छुपाने की कोशिश की और कुछ ने अगर दिखाया भी है तो उसने तोड़ मरोड़ के कुछ और तरीके से उसको रखने की कोशिश की है। पहले मैं आपको चंद अल्फाज के अंदर वो पूरा मामला बता देता हूँ। rahul gandhi ने कहा कि हम मिनिमम इनकम गारंटी एक स्कीम ला रहे हैं जिसके तहत बारह हज़ार रुपये एक शख्स की, एक भारतवासी की, जो गरीब परिवार है पाँच करोड़ ऐसे, उनकी हम लोगों ने तय किया है कि बारह हज़ार उनकी तनख्वाह, बारह हज़ार उनकी सैलरी, बारह हज़ार उनकी इनकम होनी चाहिए। अगर कोई शख्स किसी फैक्ट्री में काम कर रहा है, मान लीजिए वहाँ से उसे छः हज़ार मिल रहा है, सात हज़ार मिल रहा है, तो सरकार की तरफ से उसको पाँच हज़ार देकर उसके बारह हज़ार पूरे कर दिए जाएंगे। किसी को नौ मिल रहा है तो उसको तीन दे दिए जाएंगे, किसी को पाँच मिल रहा है तो उसको सात दे दिए जाएंगे। जैसे ही वो बारह हज़ार कमाने के बाहर चला जाएगा वैसे ही उसको वो पैसा देना बंद कर दिया जाएगा। पाँच करोड़ लोगों को ये पैसा देंगे, पच्चीस करोड़ परिवारों को ये फ़ायदा होगा, और पाँच करोड़ परिवारों को देंगे, पच्चीस करोड़ लोगों को इसका बड़ा फ़ायदा होगा। इसके बाद से होना क्या चाहिए था, इस पे बहुत बड़े बड़े प्राइम टाइम शो होने चाहिए, डिबेट होने चाहिए, अखबारों के अंदर संपादकीय लिखा जाना चाहिए था, तभी तो आम आदमी समझेगा ना जी। आम आदमी प्रेस कॉन्फ्रेंस में चार बातें दिखा दी, उसे कैसे समझ लेगा। और भोंपू मीडिया जो है वो विपक्ष के नेताओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, फुल टाइम तो चलाएगा नहीं। कोई नरेंद्र मोदी का बयान थोड़ी है, कोई आदित्यनाथ योगी का बयान थोड़ी है कि फुल टाइम चल रहा है जी। आप देखते होंगे वो जरा सा कहीं कुछ करने जाते हैं तो उनका पूरे टाइम दिखाते हैं, लेकिन विपक्ष के नेता कहाँ कैसे प्रचार करें कोई दिखा रहा है, क्योंकि उन्हें पैसा उसी काम का मिल रहा है। <clears throat> तो मैं आपके सामने दो हिस्सों में पूरी खबर को रखने की कोशिश करूंगा। एक हिस्सा मैंने चुना है कि न्यूज़ चैनल्स का कैसा अंदाज़ रहा है। खबर पे जाने से पहले छोटी सी एक अपील आपसे करना चाहता हूं, अगर आप लोग यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर आप लोग Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि स्वतंत्र पत्रकारिता के तौर पर dhaakad khabar कुछ काम कर रहा है तो हम लोगों की आर्थिक मदद कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर लिखा हुआ है सपोर्ट फॉर dhaakad khabar। अब चलते हैं खबर के पहले हिस्से की तरफ। तो खबर के पहले हिस्से में मैंने न्यूज़ चैनल्स का हाल देखा है। बहुत सारे न्यूज़ चैनल ने इस खबर को छोड़ दिया है और उन न्यूज़ चैनल्स ने इस खबर पे कोई डिबेट नहीं की है। उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह भी हो सकती है, डिबेट कम करोगे तो चर्चा कम होगी, चर्चा कम होगी तो लोगों तक ये बात कम पहुंचेगी और अगले दिन फिर किसी दिन नरेंद्र मोदी का या किसी और का बयान आ जाएगा, फुल टाइम वो चलेगा, लोग उस बात को भूल जाएंगे। ये एक साजिश के तहत भी किया जा सकता है। तो बहुत सारे चैनल्स ने इस पर प्राइम टाइम शो करने से अपने आप को गुरेज किया, लेकिन दो चैनल्स का प्राइम टाइम शो मुझे मिले, मुझे लगा हिंदी चैनल्स की ही बात कर रहा हूँ, एबीपी न्यूज़ का संविधान की सभा शाम को चार बजे वो शो होता है, उस पर ये पूरा प्राइम टाइम शो किया गया। किस अंदाज में किया गया वो मैं आपके सामने अब रखने जा रहा हूँ। मोदी के पंद्रह लाख वर्सेस राहुल के बहत्तर हजार बताने की कोशिश की गई, बताइए। अब आप पहले वो देख लीजिए।
नमस्कार, शाम के चार बज रहे हैं एबीपी न्यूज पर अपने शो संविधान की शपथ के साथ हाजिर हूँ मैं रुमाना इसाक खान। चुनाव से ऐन पहले rahul gandhi ने किया है बड़ा ऐलान। सीधे 25 करोड़ गरीब लोगों को मिनिमम इनकम गारंटी का ऐलान। राहुल एक बड़े वोट बैंक को साधने की कोशिश कर रहे हैं अपने इस ऐलान के जरिए। राहुल के वादे के मुताबिक 5 करोड़ गरीब परिवार को इससे सीधा फायदा होगा और कम से कम बहत्तर हजार रुपए सालाना उन्हें मदद दी जाएगी। योजना का आधार है कि किसी की भी आमदनी कम से कम बारह हजार रुपए होनी ही चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए। तो प्रधानमंत्री मोदी की किसान सम्मान योजना के सामने इसे राहुल का जवाब माना जा सकता है। लेकिन याद कीजिए तो 2014 में बीजेपी ने भी इसी तरीके से काले धन को लेकर 15-15 लाख रुपए हर नागरिक को देने का वादा किया था, बाद में जो जुमला बना। और इसीलिए आज का हमारा सवाल बड़ा सीधा, मोदी के 15 लाख वर्सेस राहुल के बहत्तर हजार।
तो आपने इस टीवी चैनल का हाल देख लिया। सवाल मेरा यहाँ पे ये है कि मोदी के पंद्रह लाख वो तो काला धन आने के बाद मिलने वाले थे ना, लेकिन rahul gandhi के जो बहत्तर हज़ार हैं साल भर में एक बार मिलने वाले हैं, वो तो सरकारी खजाने से मिलने वाले हैं, उसको इससे कैसे कंपेयर किया जा सकता है? तो ये बहुत सोचे समझे से मैं आपको स्पष्ट रूप से बता देता हूँ, किया जा रहा है, दिखाया जा रहा है ताकि आप लोगों को लगे कि जैसे मोदी ने चुनाव जीतने के लिए उस वक्त कह दिया पंद्रह लाख दे देंगे, वैसे चुनाव जीतने के लिए rahul gandhi अब कह रहे हैं कि बारह हज़ार दे देंगे। तो ये भी नरेंद्र मोदी की तरह एक जुमला गढ़ रहे हैं, लोग इस पर यकीन ना करें, ये इस वजह से इस तरीके से बना के पूरी खबर को दिखाया गया। दूसरे टीवी चैनल का हाल अब आपके सामने रखने जा रहा हूँ। दूसरा टीवी चैनल है जो कहता है भारत का सबसे बड़ा टीवी चैनल है। मैं तो कहता हूँ ये जब भारत का कहते हैं ना, जैसे मैंने दैनिक जागरण अखबार में काम किया, वो कहता है हमारे पास छः करोड़ रीडर हैं साहब, हम भारत के नंबर वन अखबार हैं। मैं कहता हूँ भाई बहुत सारे देशों में तो छः करोड़ आबादी नहीं है, तुम तो दुनिया के नंबर वन अखबार हो। जैसे भारतीय जनता पार्टी कहती है मिस कॉल मार मार के हमने तेरह करोड़ कार्यकर्ता बना दिए, हम भारत की सबसे बड़ी पार्टी। अरे भारत की नहीं भाई, पूरी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी हो, किसी पार्टी के पास इतने बड़े कार्य, इतने सारे कार्यकर्ता कहाँ होंगे? तो उस आज तक का हाल देख लीजिए, हल्ला बोल एंकर वही जो वहाँ की स्टार एंकर मानी जाती है अंजना ओम कश्यप, उनका अंदाज देख लीजिए वो कैसे कर रही हैं। कह रही हैं पुलवामा और एयर स्ट्राइक के बाद भाजपा के राष्ट्रवाद का मुकाबला करने के लिए, भाजपा के राष्ट्रवाद का मुकाबला करने के लिए rahul gandhi गरीबी पर सर्जिकल स्ट्राइक कर रहे हैं। सुन लीजिए उन्हीं की जबानी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं हल्ला बोल, आपके साथ मैं हूं अंजना ओम कश्यप। क्या पुलवामा एयर स्ट्राइक पाकिस्तान भूलकर गरीबी बनेगी चुनावी मुद्दा? मोदी के एयर स्ट्राइक के जवाब में rahul gandhi ने आज अपने तरीके से न सिर्फ गरीब वोट बैंक पर सर्जिकल स्ट्राइक की कोशिश की, बल्कि चुनावी एजेंडा भी सेट करने का प्रयास किया। राहुल बड़े जोश के साथ आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए। सुना आपने, बार-बार वहां मौजूद पत्रकारों से पूछ रहे थे कि आप शौक हो गए, क्या अब आप शौक हो गए, क्या आप शॉक्ड हैं? बहरहाल गरीबों को सालाना बहत्तर हजार रुपए की न्यूनतम आय की गारंटी देने का वादा कर दिया है राहुल ने। राहुल के मुताबिक ये गरीबी पर निर्णायक प्रहार की शुरुआत है।
अब आप खुद सोचिए कि इसको गरीबी पर सर्जिकल स्ट्राइक बताकर क्या दिखाने और समझाने की कोशिश की जा रही है। बेहतर होता पूरी स्कीम के बारे में बताया जाता, पूरी स्कीम से कितने लोगों को फायदा होगा, उन लोगों से बात की जाती जो लोग इससे लाभान्वित होंगे, उनके जा जाके इंटरव्यूज़ किए जाते। लेकिन जहां वो बोलते हैं कि मैं चौकीदार, तो जा जाके सबसे पूछने लगते हैं कि बताओ जी तुम भी चौकीदार हो क्या। लेकिन इतनी बड़ी स्कीम का ऐलान किया गया और वो भी उस पार्टी द्वारा जिस पार्टी के पास एक रिकॉर्ड है। मैं आप खबर के दूसरे हिस्से में आपके सामने उस पार्टी का रिकॉर्ड रखने जा रहा हूं। तो इस पार्टी के रिकॉर्ड को देख लेते हैं जो अपने आप को कांग्रेस पार्टी कहती है। यूपीए के दौर का हाल रखूंगा आपके सामने, पर उससे पहले अभी हाल फिलहाल का हाल रख लेता हूं। सबसे पहले ये बात आपके सामने जिक्र करना ज़्यादा बेहतर होगा कि इस पार्टी के पास एक शख्स हैं जिनका नाम है मनमोहन सिंह, जिन्हें पूरी दुनिया में वो विश्वविख्यात हैं, बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं, दुनिया उनको मानती है और कांग्रेस के अंदर वो मौजूद हैं। दस साल वो इस देश के अंदर पीएम रह चुके हैं और उस दौर में इन्होंने इस देश को बचाया था उन्नीस सौ नब्बे के अंदर, जब पूरा आ, सब कुछ आ, आ, डूब गया था अर्थव्यवस्था, उस वक्त उनको बचाया था। तो अगर ये स्कीम लॉन्च की है rahul gandhi ने तो ज़रूरी है कि उन्हीं के फार्मूले पे लॉन्च की होगी। खबर ये भी आ रही है मीडिया में <clears throat> कि दो नोबेल पुरस्कार विजेता अर्थशास्त्री जो हैं उन्होंने भी rahul gandhi की स्कीम का समर्थन किया है। अब कुछ तस्वीरें आपके सामने रख रहा हूँ। सेमीफाइनल जिसको कहा गया था उसकी सेमीफाइनल कहा गया था पांच राज्यों में चुनाव को लेके, वहाँ बीजेपी हार गई। तो अब भोंपू मीडिया बोलता नहीं है कि सेमीफाइनल में बीजेपी हार गई। अगर बीजेपी वहाँ जीत जाती तो कहते सेमीफाइनल में जीत गए, फाइनल में भी जीतेगी, ऐसे करके बताता। तो सेमीफाइनल का मंजर आपके सामने रख रहा हूँ। दस दिन के अंदर अगर हमारी सरकार बनी तो दस दिन के अंदर छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश के किसानों का हम लोन माफ़ कर देंगे। और हमने देखा टीवी चैनलों पे पहली ही कैबिनेट की मीटिंग के अंदर राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के किसानों का लोन माफ़ करने के लिए प्रस्ताव पास कर दिया गया। अब आगे सरकारी मशीनरी है, वो अपना काम करती रहेगी, कितने टाइम में पूरा होगा, लेकिन जो कहा वो करके दिखाया। ऐसा ही हाल हमने कर्नाटक में देखा, सौ दिनों के अंदर का वादा किया गया था। ऐसा ही हाल हमने पंजाब में देखा कि हम किसानों का लोन माफ़ कर देंगे। सिस्टम कैसे है, कैसे चलेगा, वो एक अलग विषय है और कितने लोग उससे फ़ायदा उठा पाए हैं ये एक अलग बात है, लेकिन जो कहा वो करके दिखाया। ऐसे यूपीए का हाल मैं आपके सामने रख रहा हूँ। दस साल दो हज़ार चार से दो हज़ार चौदह तक यूपीए की सरकार रही। आप देखिए कैसे कैसे कानून और कैसे कैसे अधिकार दिए हैं, तो क्यों ना विश्वास किया जाए, क्यों ना भरोसा किया जाए और मीडिया जो दिखाने की कोशिश कर रहा है उसे बचा जाए।
2005 में देश को सूचना का अधिकार दिया, जिस सूचना के अधिकार ने खुद कांग्रेस पार्टी की यूपीए सरकार की बैंड बजा दी और हालत ये हो गई कि 2014 में सरकार तो गई गई, कांग्रेस 44 सीटों पर सिमट कर रह गई। 2006 में यही यूपीए सरकार गारंटी योजना लाई थी, रोजगार गारंटी योजना, जिसे हम मनरेगा के नाम से जानते हैं कि गांव में रहने वाले गरीब लोगों को 100 दिन का मिनिमम रोजगार दिया ही दिया जाएगा। दिया ना, करके दिखाया आपके सामने है। नरेंद्र मोदी सरकार भी उसको खत्म नहीं कर पाई, उसका बजट उसने बढ़ाया है। 2009 के अंदर ये लाए थे शिक्षा का अधिकार के 14 साल तक के बच्चों को शिक्षा का अधिकार मिलेगा और उन्हें अब मुफ्त में शिक्षा मिलेगी, कपड़े, बिस्तर, कपड़े सॉरी बैग, किताबें, सब चीज़ें, जूता, सब चीज़ें वहीं से मिलेंगी। 2013 में ये सरकार लेके आई भोजन का अधिकार, जिसे कहा गया बहुत बड़ा अधिकार है वो, जिसमें डेढ़ रुपये किलो आपको चावल मिलता है, दो रुपये किलो गेहूं मिलता है। खाद्य सुरक्षा कानून बना दिया गया, क्योंकि 2001 में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था कि भोजन जो है वो मूल अधिकार है आ, उसका, आदमी जो भी भारत के अंदर रहता है। 2013 में यही कमज़ोर सरकार भूमि अधिग्रहण बिल लेके आई थी और ऐसा बिल लेके आई थी जो अंग्रेज़ों के टाइम से चला आ रहा था, भूमि पर कब्जा कर लेती थी सरकारें और बाद में प्रॉपर्टी डीलर की तरह दूसरे बड़े-बड़े बिल्डरों को बेच दिया करती थी। उसको रोक लगाने के लिए ये एक बिल लेके आई 2013 से। हालांकि नरेंद्र मोदी सरकार ने सत्ता में आने के बाद उस बिल को लागू नहीं होने दिया। तो क्यों ना भरोसा किया जाए इन चीज़ों पे, क्यों ना गौर किया जाए। मुझे लगा कि आपके सामने चीज़ें आनी चाहिए। यहाँ मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं कोई कांग्रेस का प्रचार कर रहा हूँ, लेकिन सच्चाई दिखाना मेरा काम है और सच बोलने से मुझे कोई डर नहीं लगता। कैसी लगी आपको मेरी कोशिश, कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने होऊंगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।